हे welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल के एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Voxmediasolutions.com and आज की इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाला हूं कि आप 2024 में घर पे बैठे बैठे amazon के एक सेलर बनके amazon से हर महीने पचास हजार से लेके एक लाख रुपए तक की कमाई कैसे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो उन लोगों के लिए खास और इंपॉर्टेंट होने वाला है जो 2024 में amazon के सेलर बनना चाहते हैं, amazon पे प्रोडक्ट लिस्ट करके सेल करना चाहते हैं और amazon से पैसे कमाना चाहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले कि amazon का जो सेलर अकाउंट है ना, वो आप कैसे बना सकते हैं, amazon पे कौन से प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और amazon का सेलर अकाउंट बनाने के बाद आप लिस्टिंग वगैरह कैसे कर सकते हैं, उसकी जानकारी भी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो अगर आप 2024 में amazon seller बनके उससे पैसे कमाने की कोशिश कर रहे हैं और आप पूरी डिटेल जानना चाहते हैं ना, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखो। इस वीडियो में आज मैं आपको amazon seller बनने की जो सारी जानकारी ना, वो सिर्फ एक वीडियो में देने वाला हूं, ठीक है। तो वीडियो एंड तक देखना। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। एंड अगर आप इसी प्रकार के और वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं ना, तो चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना। तो देखिए दोस्तों, अगर आप amazon के सेलर बनना चाहते हैं तो आप amazon seller बनने के लिए क्या-क्या आपकी रिक्वायरमेंट है, कैसे आप अपना अकाउंट बना सकते हैं और कैसे आपको प्रोडक्ट वगैरह लिस्ट करने हैं, कौन से प्रोडक्ट बेचने हैं, वो सारी जानकारी अब मैं आपको यहाँ पे दे देता हूं। तो सबसे पहला स्टेप कौन सा है? देखिए सबसे पहला स्टेप है आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है और यहां पे आपको टाइप करना है दोस्तों amazon seller और सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपके पास amazon seller की जो वेबसाइट है ना, वो आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए सिंपली amazon seller की जो Official website है वो आ रही है। अब एक चीज हमेशा ध्यान रखना, यहाँ पे seller central dot amazon dot in, अगर आप इंडिया से हैं तो डॉट इन वाले पे क्लिक करना है, अगर आपको डॉट कॉम पे सेल करना है तो आपको डॉट कॉम यहाँ पे सर्च करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूं दोस्तों, यहाँ पे इस पे क्लिक कर देता हूं। अब आपको नेक्स्ट फाइव टू टेन मिनट ये वीडियो कंटिन्यू देखना है और दस मिनट में आप सेलर कैसे बन सकते हैं वो सारी जानकारी क्लियर हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे Amazon seller central, जिसमें आपको पूरा लैंडिंग पेज मिलता है, पूरा होम पेज मिलता है और यहां से ही आपको डैशबोर्ड मिलेगा, आपके सेलर डैशबोर्ड को मैनेज करने का पूरा ऑप्शन यहां पे मिलेगा, ठीक है। जब डैशबोर्ड हमारे सामने खुलेगा तब वो हम देखेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आप चाहें तो इसके बारे में डिटेल वगैरह ले लीजिएगा कि कैसे आपको सेल वगैरह करना है, सेलर कैसे बनना है, गाइड आपको चाहिए या फिर आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो आप यहां से ले सकते हैं।
सेलर अकाउंट बनने के लिए देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले तो स्टार्ट सेलिंग का जो बटन है ना वो दिया गया है, तो सिंपली आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास साइन इन का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए क्रिएट योर amazon अकाउंट का ऑप्शन आपके पास आ रखा है। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई amazon का अकाउंट है जिससे आप नॉर्मली शॉपिंग वगैरह भी करते हैं, उस अकाउंट को यूज कर सकते हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उससे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ दोस्तों, कोई मेरे पास एक amazon का अकाउंट है ना, उसी को मैं यहाँ पे लॉग इन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने एक अकाउंट लॉग इन कर लिया। जैसे दोस्तों आप अपना अकाउंट लॉग इन करते हैं, अब ये ऑटोमेटिकली आपको रीडायरेक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मेरा जो अकाउंट है वो यहाँ पे मैंने लॉग इन कर लिया। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों ऑटोमेटिकली आपको रीडायरेक्ट किया जा रहा है। तो ये आपके पास सबसे पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है दोस्तों, आप यहाँ पे क्या करोगे, स्टार्टिंग करोगे शुरू से, मतलब आपके पास कोई अकाउंट नहीं है, कोई चीज आपके पास नहीं है, तो आप यहाँ पे दोबारा से स्टार्टिंग से शुरू करोगे। तो चलिए वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। तो एक तरीका आपने जान लिया, पुराने अकाउंट से आप लॉगिन कर सकते हो। दूसरा है आपको amazon seller वापस टाइप करना है और सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है Amazon seller sell dot Amazon dot in आपके पास आ गया है। तो सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, इस पे वापस से क्लिक करना है, आप स्टार्ट सेलिंग के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए दोबारा से हम अपना अकाउंट बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्रिएट योर amazon अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे first name, mobile number, email ID optional है और यहाँ पे पासवर्ड आपसे पूछ रहा है और वेरीफाई फोन नंबर का ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए ठीक है, हम यहाँ पे पूरा डिटेल फिल कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं डिटेल फिल हो चुकी है, नंबर डाल दिया मैंने और यहाँ पे पासवर्ड वेरीफाई फोन नंबर के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप वेरीफाई फोन नंबर के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके पास एक पजल आएगा, उसका आपको सॉल्व करना है। तो पजल सॉल्व करना स्टार्ट आसान है, तो मैं यहाँ पे स्टार्ट पजल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं किसी के ऊपर भी क्लिक कर देता हूँ एंड जैसे के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए पजल सॉल्व हो गया और यहाँ पे ओटीपी आ रहा है, ओटीपी हम एंटर कर देंगे। ओटीपी एंटर किया, क्रिएट योर amazon अकाउंट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप क्रिएट योर amazon अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे, अब देखिए दोस्तों आपके पास ईमेल एड्रेस रिक्वायर्ड आ रहा है और यहाँ पे पासवर्ड, तो हम यहाँ पे ये भी डाल देते हैं। ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपका जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो गया। मतलब आपका जो बेसिक एड अकाउंट, अकाउंट होता है amazon का, वो आपका बन गया। अब आपको दूसरा स्टेप लेना है। दूसरे स्टेप में आपको यहाँ पे चार पांच स्टेप्स मिलेंगे। सबसे पहले देखिए सेलर अकाउंट का जो क्रिएट करना है आपको, यहाँ पे टैक्स डिटेल्स आपको डालनी पड़ेगी, स्टोर नेम आपको डालना है और शॉपिंग से रिलेटेड जो पिकअप एड्रेस वगैरह है वो डालना है और उसके बाद फाइनली आपको बैंक डिटेल्स डालनी है। तो चार पांच स्टेप्स है वो आपको क्लियर करने हैं। जैसे क्लियर करेंगे आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। चलिए इनको फटाफट क्लियर कर लेते हैं।
सबसे पहले देखिए दोस्तों एंटर जीएसटी नंबर। अगर आपके पास जीएसटी है, विदाउट जीएसटी देखिए आप amazon seller नहीं बन सकते, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। तो अगर आपके पास जीएसटी है आप यहाँ पे एंटर कर दो, नहीं अभी कोई बात नहीं, आप इसको ओनली कर दो। एंड यहाँ पे I have GST, यहाँ पे आप चाहें तो पैन नंबर वगैरह डाल सकते हैं। एंड जीएसटी है आपके पास यहाँ पे तो जीएसटी डाल सकते हैं। अगर अभी आपके पास जीएसटी नहीं है तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या है, एक और ऑप्शन है आपके पास I on only sell non GST categories, जिसमें लाइक बुक्स वगैरह आता है। तो अगर आप, अगर आपके पास जीएसटी नहीं है और आप नहीं बनाना चाहते तो आप यहाँ पे जो बुक्स वाली कैटेगरीज है जिनमें नॉन जीएसटी वाला ऑप्शन होता है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। बट इस कैटेगरी में भी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो अपना पैन कार्ड है वो तो आपको डालना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, एक आ, मेरे पास पैन कार्ड पड़ा है तो मैं उसकी डिटेल यहाँ पे डालने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने पैन नंबर डाल दिया है। यहाँ पे आपको पैन पे जो नेम है ना वो आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे रवि कुछ करके इसका नाम है, और उसके बाद यहाँ पे आपको जो पैन की जो फोटो है ना वो फोटो भी आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी पीडीएफ में, और ये क्लियर दिखनी चाहिए, तभी आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई होगा। तो मेरे पास देखिए अभी इस पैन की कोई फोटो नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों यहाँ पे अभी कोई भी जो इमेज है वो यहाँ पे ऐड कर देता हूँ and save and continue button पे मैं क्लिक कर दूंगा। बट आपको यहाँ पे अपनी जो डिटेल्स है ना वो रियल डालनी है। अगर आप रियल नहीं डालोगे तो फिर ये वेरीफाई नहीं होगा पैन नंबर, ठीक है, पैन कार्ड वेरीफाई नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए पैन वेरिफिकेशन इज प्रोग्रेस. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंटिन्यू टू रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों आप इस दो, दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों नेम your Amazon store, इसका ऑप्शन आपके पास आ चुका है। तो एक ऑप्शन हमारे पास आ रहा है Amazon store name Vox Media Solutions, but ये हमारे पास ऑलरेडी है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे आ, हम यहाँ पे दूसरा डालेंगे वॉक्स मीडिया करके, ठीक है, जीरो फाइव कुछ करके मैं यहाँ पे अभी स्टोर नेम दे देता हूँ। यहाँ पे सजेशन भी आ रहा है एंड सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर दोबारा से मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके पास आ रहा है पिकअप एड्रेस। तो जो भी आपका पिकअप एड्रेस है, मतलब जहां पे आपका माल रखा हुआ है, मतलब जो भी प्रोडक्ट आप amazon पे बेचना चाह रहे हैं इन फ्यूचर, वो आपको यहाँ पे पिकअप एड्रेस डालना है, जहां से आपका amazon का पर्सन आएगा और आपका जो प्रोडक्ट है वो लेके जाएगा। तो यहाँ पे आपको पिकअप एड्रेस डालना है। न्यू एड्रेस आप डालना चाहे तो यहाँ पे न्यू एड्रेस भी डाल सकते हैं। उसके बाद दोबारा से हम सेव एंड कंटिन्यू पे दोबारा से क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए चूज योर शिपिंग मेथड, ये आपके पास ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए your store, Amazon ship and easy ship का ऑप्शन आपके आपके पास आ रहा है। You store, you ship and self ship, ये ऑप्शन आपके पास आ रहा है। तो हमें यहाँ पे कोई शिपिंग नहीं करनी, हम amazon को दे रहे हैं सारे प्रोडक्ट, तो वही शिप करेगा। तो हम यहाँ पे ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे, फर्स्ट वाला, you your you store, Amazon ship and easy ship, ये वाला ऑप्शन आपको चूज करना है। And save and continue button पे दोबारा क्लिक करेंगे। Go to physical store, join local shops. तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड यहाँ पे स्किप फॉर नाउ वाला ऑप्शन है वो आप चूज कर सकते हैं, या फिर देखिए faster delivery for local customer, increase visibility to your product. अगर आप लोकल शॉप्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये कुछ आपके पास प्लस पॉइंट्स हैं, वो भी आपको मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो इसको अभी स्किप कर सकते हैं, स्किप फॉर नाउ का ऑप्शन अभी आपको दिया गया है, वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं और आप इसको अभी के लिए स्किप भी कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे अभी आपके पास ऑप्शन आ रहा है शिपिंग फीस एंड बाकी जो डिटेल्स है वो आपके पास आ रहा है। लोकल में चौवालीस रुपए लगेगा शिपिंग का, आ, अगर आप आ, स्टेट में भेजेंगे तो फिफ्टी थ्री रुपीज लगेगा, नेशनल में आपका सेवेंटी फोर रुपीज तक चार्ज लग सकता है। पे बाय योरसेल्फ आ रहा है, मोस्ट जो है include delivery charge for your customers, ये आपके पास ऑप्शन आ रहा है। तो अकॉर्डिंग टू मी आप स्टार्टिंग में ये वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं, मतलब आप खुद डिलीवरी चार्ज पे करेंगे amazon को। तो इसमें आपके पास एक ऑप्शन है कि आपका मान लो प्रोडक्ट है पांच सौ रुपए का और अगर आप लोकल में भेज रहे हो तो चौवालीस रुपए आप ऐड करके उसको अपना प्रोडक्ट का जो पेमेंट है यानी कि जो प्रोडक्ट की प्राइस है वो दिखाओ। और अगर मान लो आप नेशनल और आप स्टेट में भी बेच रहे हैं तो फिर आप सेवेंटी फोर रुपीज तक भी ऐड करके प्रोडक्ट को दिखाओ, ताकि आपको कोई भी लॉस होने के चांसेस नहीं हो। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन चूज किया मैंने and save and continue button पे दोबारा से मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके पास आ रहा है फाइनली जो आपका अकाउंट होल्डर नेम है वो आपको डालना है, बैंक जो अकाउंट नंबर है वो डालना है और बैंक अकाउंट दोबारा से आपको ऐड करना है और यहाँ पे देखिए आईएफएससी डालना पड़ेगा आपको and save and continue button पे क्लिक करना है। तो चलिए ठीक है, मैं यहाँ पे एक बार ट्राई कर लेता हूँ कुछ भी डाल के। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने अपना बैंक डिटेल्स डाल दिया जिसमें मेरा पेमेंट आने वाला है एंड अब यहाँ पे आपको सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका अकाउंट है वो यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास डायरेक्ट जो प्रोडक्ट है वो ऐड करने के ऑप्शंस भी आ रहे हैं। अब यहाँ पे आप चाहें तो ऐड प्रोडक्ट का जो ऑप्शन है वो आपको दिया गया है, सिंपली आपको ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका जो प्रोडक्ट लिस्टिंग है वो इन प्रोग्रेस चालू हो चुका है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए check here to add product ये वाला ऑप्शन भी आपको दिया गया है। एंड यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपका जो Amazon seller account है वो आपके पास खुल गया है। और ये आपका मेन्यू है, देखिए इसमें आपका जो कैटलॉग है वो दिख रहा है, ये आपकी पूरी इन्वेंट्री दिख रही है, ये आपका प्राइसिंग दिख रहा है, ऑर्डर्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, जितने भी ऑर्डर्स आपको आएंगे वो मैनेज यहाँ से करना है। एडवर्टीजमेंट का, ग्रोथ का, रिपोर्ट का, परफॉर्मेंस का, पार्टनर नेटवर्क का, यहाँ पे देखिए सर्विसेज का एंड बाकी जो भी ऑप्शंस वगैरह दिख रहे हैं ना वो सारे आपको यहाँ पे मेन्यू में दिख जाएंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन भी इसका स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये आपका स्टोर है एंड स्टोर ये आपका इंडिया से वर्क कर रहे हैं। अगर आप इसकी और डिटेल्स जानना चाह रहे हैं तो ये देखिए इसकी सारी डिटेल आपको यहाँ पे दी गई है, ठीक है।
तो इस तरीके से दोस्तों आप नेक्स्ट 10 टू 15 मिनट्स में amazon के एक सेलर बन सकते हैं और amazon के सेलर बन के आप इंडिया में कहीं पे भी बैठे हो amazon से आप पैसे कमाना स्टार्ट कर सकते हैं। पता है amazon पे सक्सेस होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? आपको amazon का जो डैशबोर्ड है वो समझना पड़ेगा एंड प्रोडक्ट समझने पड़ेंगे कि कौन से प्रोडक्ट आपको बेचने हैं एंड उसके अलावा फिर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तो फिर आप यहाँ पे अपना काम आसानी से कर सकते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये amazon का डैशबोर्ड है, आप इसको चाहें तो समझ सकते हैं। आप जितना ज्यादा इस पर प्रैक्टिकल करेंगे वो आपको समझ में आने लग जाएगा। ये कैटलॉग है जिसमें प्रोडक्ट वगैरह आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे जो इंप्रूव लिस्टिंग क्वालिटीज वगैरह के सारे ऑप्शंस देख सकते हैं। यहाँ पे इन्वेंट्री है, जो आपके पास स्टॉक पड़ा है उसकी जानकारी आप ले सकते हैं कि कितना इन्वेंट्री आपके पास पड़ा है। ये प्राइसिंग है, जो भी प्राइसिंग वगैरह होती है आपके प्रोडक्ट की वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे सारे ऑर्डर्स मैनेज कर सकते हो आप। यहाँ पे एडवर्टीजमेंट कैंपेन वगैरह बनाने हैं, अपने प्रोडक्ट की रीच बढ़ानी है तो वो आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हो। ये ग्रोथ से रिलेटेड जो भी अपॉर्चुनिटीज हैं, जो भी ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं, वो सारे आपको यहाँ पे दिखते हैं। यहाँ पे रिपोर्ट आपको मिलती है, जो आपकी प्राइसिंग है, पेमेंट है, जितनी भी रिपोर्ट है वो दिखती है। यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखती है कि आपका स्टोर कैसा परफॉर्म कर रहा है, प्रोडक्ट कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, वो आपको दिखता है यहाँ पे। एंड बाकी भी आपको काफी सारे मेन्यूज दिख रहे हैं। तो आपको अगर जल्दी सफलता या सक्सेस चाहिए ना amazon पे, तो आप इन मेन्यूज को सब सही तरीके से समझो। जितना मेन्यूज पे काम करोगे, जितना इस पे प्रैक्टिकल वर्क करोगे, उतनी ज्यादा आपकी रीच बढ़ेगी। रीच बढ़ेगी डेफिनेटली आपको सेल आना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप यहाँ पे सेल लाने के लिए प्रोडक्ट कौन से बेचना चाह रहे हैं। तो देखिए मैं आपको दो ऑप्शन दूंगा। एक तो होता है आप अपनी मन मर्जी के प्रोडक्ट बेचो और दूसरा होता है सीजनल। जैसे मान लो आपके आसपास में कोई प्रोडक्ट है, कोई मैन्युफैक्चरर करता है, तो आप वहां से प्रोडक्ट ले लो, आप खुद मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो आप अपने प्रोडक्ट को amazon पे बेच सकते हो। जैसे मान लो मेरे पास ये पेन है तो मैं तो ये पेन ही बेचना स्टार्ट कर दूंगा। तो आपके पास ऑप्शन है अपनी मनमर्जी के प्रोडक्ट बेचो, जो आपके आसपास में आपको इजीली प्रोडक्ट मिल रहे हैं उनको बेच लो, जो आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो उनको बेच लो, कोई कस्टम प्रोडक्ट बना रहे हो उसको भी बेच सकते हो। इसके अलावा एक ऑप्शन है सीजनल वाइज। देखिए अभी सीजन आ रहा है सर्दी का, यानी विंटर सीजन आ रहा है, तो विंटर सीजन में कौन से प्रोडक्ट ज्यादा बिकेंगे amazon पे वो I think आपको पता होगा। आने वाले टाइम में आएगा रेनी टाइम, तो रेनी सीजन में कौन सा प्रोडक्ट बिकता है वो आपको पता होगा, और गर्मियों में यानी समर टाइम में कौन से प्रोडक्ट बिकते हैं amazon पे ज्यादा वो आपको पता है। तो आप सीजनल वाइज बेच सकते हो, अपने आसपास में जो प्रोडक्ट आपको मिलते हैं वो आप बेच सकते हो। ठीक है, प्रोडक्ट लिस्टिंग की बात है तो वो मैं आपके लिए आने वाले टाइम में वीडियो बनाने वाला हूं, आप उस वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। तो प्रोडक्ट लिस्टिंग कैसे होती है amazon पे वो मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसमें थोड़ा टाइम जाएगा बट कंप्लीट प्रोडक्ट लिस्टिंग मैं आपको सिखा दूंगा amazon पे कैसे लिस्टिंग होती है, तो आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। तो देखिए 2024 में आप कैसे amazon के सेलर बन सकते हैं और कैसे आप घर पे बैठे बैठे एक गांव से, एक सिटी से या फिर एक घर से भी आप अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं in 10 to 15 minutes. I think वो डाउट आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई सवाल है, कुछ पूछना है आपको, प्लीज कमेंट करिएगा, मैं और मेरी टीम आपको रिप्लाई देने की जरूर कोशिश करेंगे। एंड अगर आपको amazon seller से रिलेटेड सर्विसेज चाहिए, अपना अकाउंट बनवाना है, प्रोडक्ट लिस्टिंग की सर्विसेज चाहिए, तो आप हमारी टीम को भी कॉल कर सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड आपको सर्विस चाहिए तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं, हमारी टीम आपकी इसमें हेल्प करेगी। सर्विस चार्जेस आपको देने पड़ेंगे, बट आपकी, आपके लिए हमारी टीम उपलब्ध होती है। ठीक है, तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट करेगा, मैं और मेरी टीम आपको जवाब देने की जरूर कोशिश करेंगे। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। एंड अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, इस चैनल का 1 मिलियन का टारगेट है, अगर आप वो कंप्लीट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और इसी प्रकार के और वीडियोस मैं आपके लिए लगातार डालता रहूं।